तो हेलो गाइस, स्वागत है आपका Toppers Side. दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको marketing Management के कुछ Important Questions बताने वाला हूँ जो कि आपके सीबीएसई के एग्जाम में आ चुका है। ठीक है, तो ज़्यादा देर नहीं करूँगा, थोड़ा सा और इंट्रोडक्शन बता देना बताना चाहता हूँ वो ये दोस्तों कि वह बहुत ही जल्द केस स्टडीज़ की वीडियोस लाने वाला हूँ। केस स्टडी एकदम जीरो से स्टार्ट करूँगा, मतलब मुझे कुछ नहीं आता ऐसा समझ के मैं केस स्टडीज स्टार्ट करूंगा और एकदम अच्छे से पढ़ेंगे कैसे कैसे आंसर करना है। वीडियो थोड़ी लंबी होगी केस स्टडीज़ की, क्यों? क्योंकि यार केस स्टडी को हमें सॉल्व करना है, ना कि हमें बस बता के छोड़ना है। ठीक है, तो केस स्टडी को सॉल्व करना पड़ेगा तो टाइम लगेगा उसमें वीडियोज़ में। तो यार चलिए स्टार्ट करते हैं पहले इस वीडियो को और देखते हैं कौन कौन से Important Questions हैं। मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आप चैप्टर पढ़ चुके हो और पढ़ने के बाद ये वीडियो देख रहे हो। ठीक, तो ये सभी क्वेश्चन सीबीएसई के हैं जो कि आपके एग्जाम में पहले भी आ चुके हैं। तो देखो यार, पहला question, what is mean by selling concept of marketing. ठीक, तो यार आप चाहो तो इसका आंसर मुझे लिखकर कमेंट सेक्शन में बताओ, what is mean by selling concept of marketing. अगर नहीं पता तो किताब खोलो और किताब ओपन करने के बाद इसको खोजो किताब में, ताकि आपको अच्छे से दिमाग में याद रहे लंबे समय तक। ठीक, तो अब आगे बढ़ते हैं क्योंकि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुका है। ठीक है, तो जब आप पढ़ोगे ना अब तो बहुत तेज़ी से याद रहेगा आपके दिमाग में। अब आगे बढ़ते हैं, explain the following function of marketing, market planning और प्रोडक्ट डिजाइनिंग एंड डेवलपमेंट। ये बहुत ही अच्छा कर दिया है ना सीबीएसई ने, बहुत ही सिंपल तरीके से दे रखा है। आप सोचो कैसे लिखना है, क्या करना है। देखो पैटर्न समझो सीबीएसई या कैसे सीबीएसई क्वेश्चन देता है आपको। मार्केट प्लानिंग और प्रोडक्ट डिजाइनिंग एंड डेवलपमेंट के बारे में आपसे सीधे पूछ रहा है इनके बारे में। ये करीब चार मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, दो मार्क्स पहले वाले को डिफाइन करो, दो मार्क्स दूसरे वाले को डिफाइन करो यार। तो फिर चार चार लाइन लिख दोगे, बहुत ज़्यादा तीन लाइन भी लिख दिए, तीन नहीं चार लाइन लिख देना एक एक में, चार चार लाइन लिख दिए तो आराम से चार नंबर मिल गया यार। ठीक है, तो बहुत टफ नहीं है, इसको भी ढूंढो अपनी किताबों में। ठीक है, और मिलेगा अच्छे तरीके से मिलेगा। अब अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन भी सेम वैसा ही है, explain the following function of marketing. ठीक है, फंक्शन क्या है भाई? Gathering and analysing market information, customer support service services. तो यार ये भी देखो कैसे पूछ रहे हैं, ये भी चार मार्क्स का क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम में आ चुका है और ये भी दो दो मार्क्स में है दोनों, और कम से कम चार लाइन तो एक्सप्लेन करना है। चार लाइन नहीं लिख पाओगे तो फिर पढ़ा क्या यार, तो चार लाइन तो लिखना पड़ेगा कम से कम। ठीक है ना, तो चार लाइन लिखना है। तो इसको भी देखो कैसे आपसे एग्जाम में पूछ रहा है। ठीक, तो मतलब ये कि यार बहुत ज़्यादा रटने की जरूरत नहीं है, अगर आप पॉइंट को अच्छे से समझे हुए हो और ऐसे पॉइंट दे दिया इसके बारे में लिखो तो आप आराम से लिख सकते हो यार। ठीक है, तो टेंशन ना लो कि किस तरीके से क्वेश्चन पेपर बनेगा। बहुत लोग परेशान हो जाते हैं कैसे क्या लिखना है, क्या आएगा, कोई बहुत ज़्यादा दिमाग खराब हो जाता है। परेशान ना हो, सीबीएसई के क्वेश्चन को देखो, ज़्यादा फायदे में रहोगे। आलतू फालतू क्वेश्चन देखोगे तो डर बना रहेगा, भयंकर भयंकर, मतलब पता नहीं कैसे कैसे अजीबो गरीब क्वेश्चन उठा के दे देते हैं लोग, और बच्चे परेशान हो जाते हैं, सोचते हैं कि मुझे कुछ तो आता ही नहीं यार। ठीक, तो परेशान ना हो। आगे बढ़ते हैं, explain the role of marketing in a firm. Firm में मार्केटिंग का क्या रोल है। ठीक है, तो कुल मिला के यार ये क्वेश्चन छोटा है, थ्री मार्क्स का आएगा। ठीक है, सीधे आपको बताना है मार्केटिंग जो है ये कस्टमर सेटिस्फैक्शन के ऊपर काम करता है यार, as a key to survival and the growth of the organisation, it helps to focus the activities of the organisation to on fulfilling the needs and the wants of consumer by designing the product according to them. This help to develop brand loyalty and bring prosperity for the firm and वगैरह वगैरह। और भी दो चार लाइनें और अच्छे से लिख देना, अच्छा खासा मिल जाएगा नंबर। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर जो है क्वेश्चन पूछ रहा है थ्रू ब्रांडिंग दो सॉरी दो branding at the cost it provide several advantages to the customer. ठीक है, कस्टमर, अ, कंज्यूमर को भी एडवांटेजेस प्रोवाइड कराता है। In the light of this statement state any three advantages of branding to customer. Sorry यार, थोड़ा बहुत, अ, ये मिस्टेक होता रहता है, क्या है कि टाइपिंग खुद से करनी पड़ती है, दिमाग खराब हो जाता है टाइप करते करते। ठीक है, तो कुल मिलाकर जो है हमें एडवांटेजेस लिखने हैं ब्रांडिंग के कस्टमर को, कस्टमर के लिए। तो यार कस्टमर को क्या फ़ायदा होता है? कस्टमर जो है स्टेटस सिंबल देखता है भाई, आ, इंश्योर क्वालिटी इंश्योर कर, कर होती है और, आ, प्रोडक्ट आइडेंटिफिकेशन होता है। वो मार्केट में जाओ, आपको किसी ब्रांडेड कंपनी का ही शर्ट लेना है तो भाई नाम जानते होगे तो जाओगे, देखोगे, पहचान जाओगे, अच्छा यही कंपनी है, क्वालिटी भी अच्छी है, भौकाल भी है, जिसे हम स्टेटस सिंबल बोलते हैं। ठीक है, तो ये सभी चीज़ें हैं। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं। Explain the following function of marketing. देख लो भाई, फिर से वही क्वेश्चन आ गया है बड़ा बड़ा। आ, इन सभी फंक्शंस को एक साथ बताना है। Pricing, product, customer support service, standardisation, grading, product designing and development, इतनी सारी चीज़ें एक साथ दे दी। यार ये क्वेश्चन मैंने उठाया कहाँ से, मुझे यही नहीं याद आ रहा। खैर कोई नहीं, ये भी सिंपल सा ही है, एकदम वैसा ही है जैसे ऊपर वाला था, मतलब कुल मिला के इस टाइप का क्वेश्चन ज़्यादा पूछता है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। What is mean by packing? Packing की मीनिंग क्या है? State any four functions of packing. Simple direct question है। ठीक है, तो पैकिंग का मीनिंग लिखना और इसके चार फंक्शंस आपको लिख देने हैं। पॉइंट वाइज लिखना, पॉइंट वाइज नहीं लिखोगे नंबर कम मिलेगा, इसलिए पॉइंट वाइज लिखने की पूरी कोशिश करना। ठीक, अच्छा अब आगे बढ़ते हैं। एक और चीज़ मैं शायद यहाँ लिखना भूल गया यार, दिमाग से उतर गया या फिर पता नहीं क्या हुआ, लिखा नहीं कि कहीं ऊपर छूट गया। नहीं, ऊपर तो नहीं छूटा है, मैं बता देता हूँ। अ, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरी तरफ से, ये आपके एग्जाम में नहीं आया हुआ है लेकिन मेरी तरफ से बताना चाहता हूँ कि यार जो फोर पीज़ हैं, पीज़, पीज़ मतलब समझ रहे हो ना, पी मतलब फोर पी का मतलब प्रोडक्ट, प्राइस, प्लेस, प्रमोशन, इन चारों को अच्छे से पढ़ लेना यार। ठीक है, बस इतना ही था कहना चाहता था। अब आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों देखो ये लास्ट के दो क्वेश्चन रह गए। Explain any four factors which affect the determination of the price of the product. मतलब समझो प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट को कौन अफेक्ट करता है, वो कोई चार फैक्टर्स बताओ। तो आपकी किताबों में तो यार पाँच छः फैक्टर्स दे रखे हैं, आप कोई भी चार लिख लो। प्रोडक्ट की कॉस्ट हो गया, आ, आ, और क्या हो गया, प्राइसिंग ऑब्जेक्टिव हो गया, गवर्नमेंट एंड लीगल रेगुलेशंस हो गए, मार्केटिंग मेथड यूज्ड हो गया, ठीक है, यूटिलिटी एंड डिमांड हो गया, extent of competition in the market हो गया। इतने सारे पॉइंट्स हैं, कोई भी उठा के लिख दो। ठीक, अच्छा आगे बढ़ते हैं।
तो दोस्तों देखो दोस्तों, अब आ गया explain the role of advertising in marketing management. भाई एडवर्टाइजमेंट का क्या फ़ायदा होता है, तो आप लिख सकते हो मेरिट्स क्या क्या हैं एडवर्टाइजमेंट के, एडवर्टाइजिंग के मेरिट्स क्या क्या हैं। इससे क्या होता है, मास रीच होता है, enhancing customer satisfaction and confidence बढ़ाता है। देखो भाई एडवर्टाइजमेंट आ रहा है, ठीक है, एक्सप्रेसिवनेस होता है, इकोनॉमी होती है, भाई कम से कम पैसे में ज़्यादातर लोग एक बार में रीच हो जाते हैं, एक बार में ज़्यादा ज़्यादा लोग तक हम पहुंच जाते हैं। तो ये हैं कुछ फ़ायदे, ठीक है। तो अब मिलेंगे अगली चैप्टर, सॉरी अगली वीडियो में अगले चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। बाकी के लिए आप डिस्क्रिप्शन में देखिए, बहुत सारी डिटेल्स मिलेंगी आपको, लिंक्स मिलेंगे आगे पीछे जितनी भी वीडियो थे उन सभी की। तो यार डिस्क्रिप्शन चेक करना अगर आपको कोई भी चीज़ चाहिए, क्योंकि मैं इस इन सीरीज़ की मैं प्लेलिस्ट नहीं बना रहा हूँ, ठीक। तो मिलेंगे अगली वीडियो में, बाकी के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन देखिए।